जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चिन्ह लगाना सीखेंगे। चिन्ह लगाने से मतलब है कि अगर आपको कोई संख्या माइनस की दी रहे और दूसरी संख्या प्लस की दी रहे, यदि आप इन दोनों संख्याओं को जोड़ेंगे तो साइन किस चीज़ का आएगा, माइनस का आएगा या फिर प्लस का आएगा, या फिर आप माइनस और प्लस की दोनों संख्याओं को आप गुणा करेंगे तब का का साइन आएगा। तो आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल तरीके से सीखने वाले हैं कि किस तरीके से जो चिन्ह है वो लगाए जाते हैं ताकि आपका जो सवाल है गलत ना हो। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मैं आपको गारंटी देता हूं कि कभी भी आप चिन्ह लगाने में गलती नहीं करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो यहां पर देखिए दोस्तों, चिन्ह लगाने के लिए मैंने कुछ स्टेप लिखी हुई हैं। इन स्टेप्स को हम समझेंगे, फिर इसकी मदद से कुछ एग्जाम्पल्स को सॉल्व करेंगे, फिर आपको चुटकियों में समझ आ जाएगा कि कब आपको माइनस लगाना है, कब आपको प्लस लगाना है। तो चलिए यहां पर देखिए, हमारा जो पहला एग्जाम्पल है, देखिए प्लस और प्लस, दो प्लस वाली संख्याओं को यदि हम जोड़ेंगे तो कौन सा चिन्ह आएगा, यहां पर प्लस का चिन्ह आएगा। ठीक है, देखिए एक एग्जांपल मैं आपको समझाता हूं। यहां पर मान लीजिए आप पांच और चार को जोड़ रहे हैं, ठीक है, ये भी प्लस का है और ये भी प्लस का है। जब दोनों संख्याओं को आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पांच और चार नौ हो जाएगा। ठीक है, ये नौ हो गया। नौ काय का आया है, ये ये नौ प्लस का है, क्योंकि यहां पर दोनों संख्याएं प्लस की हैं तो हमेशा जो संख्या आएगी वो काय की आएगी, प्लस की आएगी। ठीक है, तो पहली जो स्टेप है इसको आप समझ गए हैं। ठीक है, चलिए अब दूसरी वाली जो स्टेप है हम इसको समझते हैं। इसको मिटा देते हैं, इसका आप कोई काम नहीं है। तो दूसरा जो है यहां पर देखिए, कोई माइनस की संख्या है और दूसरी संख्या जो है वो प्लस की है, तो इन दोनों को यदि हम जोड़ेंगे तो चिन्ह काय का आएगा। तो यहां पर चिन्ह दोनों आ सकते हैं, माइनस भी आ सकता है प्लस भी आ सकता है। अब आप कहेंगे कि सर दोनों चिन्ह कैसे आएंगे, तो देखिए जब माइनस की संख्या बड़ी होगी तो चिन्ह माइनस का आएगा, जब प्लस की संख्या बड़ी होगी तो हमेशा चिन्ह जो है वो प्लस का आएगा। ठीक है, सिंपल सा फंडा है, जो संख्या बड़ी होगी चिन्ह वही आएगा। चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए कोई संख्या है माइनस पांच प्लस तीन बराबर। अब देखिए हम इनको जोड़ रहे हैं, एक संख्या माइनस की है और दूसरी प्लस की है, इनको अब जोड़ेंगे तो देखिए ये जो माइनस है और ये प्लस है, तो माइनस की संख्या बड़ी है तो क्या होगा, हम इनको जोड़ रहे हैं लेकिन ये ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो पांच में से तीन चले जाएंगे तो कितना बचेगा, दो बचेगा। अब ये दो तो बच गया, लेकिन चिन्ह काय का आएगा, चिन्ह आएगा माइनस का, क्योंकि माइनस की संख्या बड़ी है, माइनस की संख्या बड़ी है तो चिन्ह आ गया माइनस का, तो क्या आ गया ये माइनस का दो। ठीक है, अब देखिए दूसरी कंडीशन की प्लस कब आएगा। अब मान लीजिए यहां पर मान लीजिए कोई संख्या है दस माइनस, ठीक है, दस प्लस माइनस का दो, ये सवाल है दस और हम माइनस दो को जोड़ रहे हैं, तो अब देखिए हम इनको जोड़ेंगे तो दस में से दो घट जाएंगे, क्योंकि एक संख्या माइनस की है तो हमेशा घटाना ही होगा। अब जब घटाना होगा तो यहां पर देखिए कितने बचेंगे, आठ बचेंगे, और आठ क्या है? प्लस की संख्या है, क्योंकि प्लस की संख्या यहाँ पर बड़ी है तो चिन्ह का आएगा, प्लस का आएगा, ठीक है। माइनस की संख्या बड़ी है तो माइनस लगा देंगे, प्लस की संख्या बड़ी है तो प्लस लगा देंगे, ठीक है। चलिए अब समझते हैं हमारा जो तीसरा फंडा है इसमें हमें क्या करना है। तो तीसरा वाला देखिए, जब दोनों संख्याएं माइनस की हों तब क्या आएगा? तो दोनों संख्याएं माइनस की होंगी तो हमेशा माइनस का चिन्ह ही आएगा, ठीक है। कैसे आएगा देखिए, मान लीजिए कोई संख्या है माइनस का तीन प्लस माइनस का दो, इन दोनों को हम जोड़ रहे हैं। तो देखिए यहां पर आपको एक चीज और सीखने को मिल जाएगी कि जब दोनों संख्याएं माइनस की होंगी तो आपको हमेशा जोड़ देना है, ठीक है। जब दोनों चिन्ह समान है दोनों संख्याओं के तो आप उनको जोड़ेंगे और चिन्ह हमेशा काय का आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है। माइनस की संख्या है तो चिन्ह माइनस का आएगा और दोनों संख्याएं जुड़ जाएंगी, ठीक है। तो तीन और दो कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे पांच। चिन्ह काय का आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों संख्याएं माइनस की हैं, इन दोनों को हम जोड़ते हैं तो क्या आता है, माइनस आता है, ठीक है। चलिए इसको आप समझ गए। अब देखिए दूसरा वाला आ गया हमारा, अगला वाला प्लस और माइनस, इन दोनों संख्याओं को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, यहां पर प्लस और माइनस दोनों आ जाएगा। ये सेम कंडीशन दो की तरह है, ठीक है। दो में जैसे किया था वैसे ही हम इसमें करेंगे, चाहे आप माइनस की संख्या को इस तरफ लिखें चाहे इस तरफ, बात यहां पर सेम ही होगी, ठीक है। तो ये चारों को आप यहां पर समझ गए हैं। अब आता है कि जब प्लस और प्लस की संख्याओं को आपस में आप गुणा करेंगे तब चिन्ह का एक आएगा। अभी तो हमने सिर्फ इनको जोड़ा था, अब गुणा करने पर कौन सा चिन्ह आता है अब हम वो समझेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखिए प्लस और प्लस, दोनों प्लस की संख्याओं को आप गुणा करेंगे तो हमेशा क्या आएगा, प्लस आएगा। देखिए एग्जाम्पल यहां पर मान लीजिए चार गुणा तीन, दोनों संख्याएं प्लस की हैं, इन दोनों को आप गुणा करेंगे तो साइन का आएगा आएगा प्लस का आएगा। देखिए कैसे, चार और तीन का गुणा करेंगे कितना आएगा, चार तिया बारह, तो ये आ गया बारह। अब चिन्ह का आएगा आएगा यहां पर प्लस का ही आएगा, क्योंकि दोनों संख्याएं प्लस की हैं और गुणा करते हैं तो हमेशा क्या आता है, प्लस आता है, ठीक है। चलिए इसको आप समझ गए। अब देखिए अगली कंडीशन क्या है, माइनस की संख्या और प्लस की संख्या, इन दोनों संख्याओं को आप गुणा करेंगे तो क्या आएगा, हमेशा माइनस आएगा। चलिए इसका एग्जांपल भी देखते हैं। देखिए माइनस का तीन है और इसमें आपको गुणा करना है प्लस के दो का। अब देखिए ये माइनस है ये प्लस है, तो अब देखिए गुणा करेंगे तीन दूनी कितना हो जाएगा, छह। अब एक संख्या इनमें से कोई भी एक संख्या यदि माइनस की है तो चिन्ह हमेशा माइनस का ही आएगा। अब चाहे माइनस की संख्या ये वाली हो या फिर ये वाली हो, ठीक है। तो जब एक संख्या माइनस की होगी और उनको हम गुणा करेंगे तो हमेशा क्या आएगा, हमेशा माइनस ही आएगा। तो चलिए अब अगली स्टेप देखते हैं, अगली स्टेप में क्या है। तो अगली स्टेप देखिए, जब दोनों संख्याएं माइनस की होंगी तब क्या आएगा, तो यहां पर देखिए जब दोनों संख्याएं माइनस की होंगी और इनको आप गुणा करेंगे तो हमेशा प्लस आएगा। देखिए कैसे, मान लीजिए कोई संख्या है माइनस चार और आपको गुणा करना है माइनस दो से।
दोनों संख्याएं माइनस माइनस की हैं तो माइनस और माइनस का जब भी गुणा करते हैं तो क्या आता है, प्लस आता है। फिर दो संख्याएं हैं चार दूनी आठ, तो यहां पर आ जाएगा आठ, ठीक है। तो इसका आंसर आठ आ गया। अब देखिए दोनों माइनस हैं, अगर आप इनको गुणा करेंगे तो क्या आएगा, प्लस आएगा। लेकिन जोड़ने की कंडीशन में फंडा अलग है। जोड़ने की कंडीशन में क्या है, माइनस माइनस वाली संख्याओं को आप जोड़ेंगे तो माइनस आएगा, लेकिन जब आप माइनस माइनस वाली दोनों संख्याओं को गुणा करेंगे तो हमेशा प्लस आएगा, ठीक है। ये आपको याद रखना है, जोड़ेंगे तो माइनस आएगा, गुणा करेंगे तो प्लस आएगा, ठीक है। चलिए अगली कंडीशन क्या है, कोई संख्या प्लस की है और दूसरी संख्या माइनस की है, यदि आप इन दोनों को गुणा करेंगे तो क्या आएगा, माइनस आएगा। तो ये भी सेम ये छह स्टेप की तरह है, क्योंकि चाहे माइनस की संख्या को आप इस तरफ रखें चाहे इस तरफ, दोनों में आपको यहां पर सेम ही आएगा। तो ये आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो दोस्तों आई होप आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से संख्याओं में जो चिन्ह है उसको लगाया जाता है। तो यहाँ पर हमने सीखा है कि प्लस प्लस की अगर संख्याएं हों उनको हम यदि जोड़ते हैं, माइनस माइनस की संख्याएं उनको जोड़ते हैं तो कौन सा चिन्ह आता है, और गुणा करते हैं तब कौन सा चिन्ह आता है। इस वीडियो का पार्ट टू भी आने वाला है, उसमें हम सीखेंगे कि जब यहाँ पर दो प्लस की संख्या है उनको हम घटाएंगे तब कौन सा चिन्ह आएगा, यदि एक संख्या माइनस की है और दूसरी प्लस की है इनको घटाएंगे तब क्या आएगा। और दूसरा पार्ट उसमें होगा कि जो भाग होता है, यानी कि प्लस प्लस वाली संख्याओं का भाग करेंगे, माइनस माइनस वाली संख्याओं का भाग करेंगे तब क्या आएगा। तो अगली वीडियो में हम सीखेंगे इस चीज को, तो उस वीडियो को भी आप जरूर से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।